के फैलंब एनिलीडा का ऐणिमल सै फेरी टीमा जसका कॉमन न主ल में इसको केचवा भोलु gord likes नहीं अब देखेंगे फेरी टीमा पाया कहाँ जाता है यानि इसका आवाश स्थाम क्या है इसके है इते खैंबश्य ना केاز फोट्यो अम्हें despite बोलु हो हैंगे हैं यह स्वाइल ब्रो में पाया जाता है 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 जो सेग्मेंट होते हैं वो सवसे 120 होते हैं ठीक है फेरी टीमा यह एनिलीडा का फाइलम है तो इसकी बॉड़ी सेग्मेंटेड होगी और इसमें 100 से 120 सेग्मेंट होते हैं और नेरीज में कितना पढ़े थे 80 से 200 सेग्मेंट ठीक है अब फेरी टीमा के बॉड़ी स्टक्चर को देखेंगे इस्टक्चर ठीक है यह पार्ट जो प्रो इस्टोमियम है और यह पेरी इस्टोमियम ठीक है पेरी टीमा की बॉड़ी जो खंडों में बटी होती है इसी तरह से इसको बनाते जाएंगे इसमें सेग्मेंट का इंपोर्टेंट रूम है इस्टोमियम ठीक है आप लूग देख लिए होंगे पेरी टीमा को देखिए यह जो है फ़र्ष्ट सेग्मेंट है तो यह हम इसके पूरे सेग्मेंट को नहीं दिखा सकते हैं तो कि यह जार सकते हैं और यह पेरिष्ट हो लिया, अब देखेंगे यहां से यह जो 5 से 9 सेग्मेंट तक, इस परमा थीकल तोर पाये जाते हैं, इस परमा थीकल, प्यूर, येट, फोर पिया होते हैं, 5, 6, 6, 7, 7, 8, और 8, 9, इतने होते हैं, फोर पियर, ठीक, आप देखेंगे, इसमें प्लाइटेलम पाया जाता है, प्लाइटेलम बॉड़ी के 3 सेग्मेंट से मिल कर बना होता है, 14, 15 और 16, प्लाइटेलम, ठीक, इस क्लाइटेलम में कूकून का फार्मेशन होता है, किसका, कूकून, का फार्मेशन होता है, एग लेंग होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, और एंब्राइटेलमेंट, इस सब का होता है, क्लाइटेलम में ही होता है, अब देखेंगे female genital pure female genital pure कहाँ पाया जाता है यह 14 सेग्मेंट में पाया जाता है यहाँ पे 14 सेग्मेंट में female genital pure one pair होता है male genital pure 18 सेग्मेंट में होता है male genital pure 18 सेग्मेंट में होता है यह भी one pair होता है इसके बाद male genital pure देखेंगे यह 17 सेग्मेंट में होता है male genital pure ठीक यह 17 सेग्मेंट में कितने होते हैं two pair ठीक यह लाश्ट सेग्मेंट एनेस होगा अब इस पर में इस पर में थी तल pure अलग्स देखेंगे एने हैं जो इस परमत ठीकल प्योर होता है वो 5, 6, 7, 8, 9 सेगमेंट पे होता है ठीक है प्योर कैसे होता है 5, 6, 7, 8, 8 और 9 सेगमेंट पे होता है इस परमत ठीकल पे ठीक है 4 पेर होता है और इस परमत ठीकल जो होता है इस परमत ठीका इस परमत ठीकल यह भी 4 पेर होता है यह 6 सेगमेंट, 7, 8 और 9 सेगमेंट में पाया जाता है ठीकल पेरिटीमा का बोड़ी स्टक्चर इसका जो फ़र्स्ट सेगमेंट होता है पेरी इस्टोम कहलाता है पेरी इस्टोम में प्रो इस्टोमियल और माउथ आ जाता है यह बोड़ी का फ़र्स्ट सेगमेंट होता है ठीक इसके बाद जो है इस परमठीकल पेर यह 5, 6, 6, 7, 7, 8 और 8, 9 सेगमेंट यानि 4 पेर सेगमेंट पे पाया जाता है और 14 सेगमेंट में крас Beyond Peer होता है और Clotelum 14-16 सेगमेंट तक Clotelum होता है 14, 15 सेगमेंट में Clotelum में कोकों का फार्मेशन होता है एग लेइग होता है फर्टिलाईजेशन होता है और Embroionic Development भी Clotelum में ही होता है Male Genital Pure जो है वो 18 सेगमेंट में और फीमेल जेनाइटल प्यों ये चाहिए